नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Garima IAS यूट्यूब चैनल में। फ्रेंड्स, आज हम जिस टॉपिक पे बात करेंगे यह काफ़ी महत्वपूर्ण है, काफ़ी रोचक है और काफ़ी ज्ञानवर्धक है। यह जानना आप सभी लोगों के लिए आवश्यक है। हम जानेंगे कि क्यों सरकार महिलाओं की शादी की न्यूनतम उम्र इक्कीस वर्ष करना चाहती है, इसके पक्ष में क्या बातें कही जा रही है, इसके विपक्ष में क्या बातें कही जा रही है, सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से देखेंगे और लास्ट में निष्कर्ष को, कंक्लूजन को भी देखेंगे। तो आइए हम लोग एक एक करके चर्चा कर लेते हैं। चर्चा में क्या है इसको जान लेते हैं। हाल ही में आप लोग को बता दूं फ्रेंड्स कि संसद का शीतकालीन सत्र संपन्न हुआ है। तो हाल ही में केंद्र सरकार ने महिलाओं के लिए विवाह की न्यूनतम उम्र 18 से बढ़ा करके 21 वर्ष करने का निर्णय लिया है। यह आप लोगों को पता होगा ये न्यूज। नए कानून लाने के लिए किन पुराने कानूनों में संशोधन करना होगा, इस पॉइंट पर थोड़ा चर्चा कर लेते हैं। तो इस कानून के लिए सरकार को हिंदू विवाह अधिनियम सन 1955, स्पेशल मैरिज एक्ट उन्नीस सौ चौवन और prohibition of child marriage act 2006 में बदलाव करना पड़ेगा। इसमें संशोधन करने पड़ेंगे क्योंकि पहले जो है, पहले जो एज था लड़कियों का शादी का उम्र 14 से बढ़ाकर 18 किया गया और उसके बाद अब 18 से बढ़ा करके <clears throat> 21 किए जाने की बात चल रही है। आइए देख लेते हैं कि कानून के पक्ष में क्या बातें कही जा रही है, इसको थोड़ा सा जान लेते हैं। कानून के पक्ष में सरकार जो कह रही है या जो एक पैनल बनाया गया है इस कानून के लिए, वो वो पैनल भी क्या क्या चीज़ों को, बातों को बता रहा है, क्या किन किन बातों को बता रहा है कि ये अच्छे कदम होंगे, किन बातों को लेकर के अठारह से इक्कीस वर्ष किया जा रहा है। इससे मातृत्व मृत्यु दर पर नियंत्रण होगा, ये ज़्यादा होगा लड़कियों की तो उनका शरीर परिपक्व होगा और वो वो बच्चे को जन्म देने के लिए काफ़ी आवश्यक भी होगा, उनकी उम्र का बड़ा ज़्यादा होना। और महिलाओं के पोषण स्तर को बढ़ावा देना, यह कारण दूसरा है। और महिलाओं के लिए उच्च शिक्षा व कैरियर के द्वार खोलना और लैंगिक समानता, जब लड़के की शादी की उम्र 21 है तो लड़कियों की क्यों नहीं, इस बात को लेकर भी बातें उठ रही है। तो ये जान लीजिए लैंगिक समानता को लेकर के भी। अब आइए देख लेते हैं कानून के विरोध में क्या बातें चल रही है, इस बात को थोड़ा सा जान लेते हैं। तो कानून के विरोध में बातें चल रही है फ्रेंड्स कि 18 वर्ष से 18 वर्ष की उम्र में हम मतदान कर सकते हैं, ड्राइविंग लाइसेंस बना सकते हैं, प्रतियोगी परीक्षा में एग्जाम में बैठ सकते हैं। इन सारी चीज़ों का जब अधिकार है तो विवाह करने का क्यों नहीं है। यहाँ पर ये सरकार कहेगी, ये जो भी विरोध में विरोधी जो लोग हैं वे बोल रहे हैं। अगला जो है कि सामाजिक रूप से अधिक उदार पश्चिमी देशों, यानी जो भी अमेरिका है, ब्रिटेन है, ये फ्रांस है, जितने भी पाश्चात्य के कंट्री हैं जो सामाजिक रूप से काफ़ी उदार हैं, काफ़ी आगे हैं, जो लड़के लड़कियों में भेदभाव नहीं रखते हैं, वहाँ पर पुरुषवादी मानसिकता देखने को नहीं मिलती है, वहाँ पर पितृसत्तात्मक समाज नहीं है, समाजों में वहाँ पर परिवार में पितृसत्तात्मक सोच वहाँ पर नहीं है। तो शादी की उम्र 18 वर्ष है तो भारत में क्यों नहीं होना चाहिए। आइए अब हम लोग निष्कर्ष पर देख लेते हैं, कंक्लूजन कि इस हम लोग कैसे देख इसको लिखना चाहिए कि निष्कर्ष में क्या होना चाहिए, कानून सही है या गलत है, इस बात को लेकर के थोड़ा सा हम लोग जान लेते हैं। यदि हम पैनल, सरकार जो पैनल बनाई है वो कानून के लिए जो पैनल बनाई है वो और सरकार के तर्क से अलग हटकर देखें तो केवल विवाह की कानूनी उम्र बढ़ा देना कोई हल नहीं है। आइए देख लेते हैं क्या क्या सरकार को करना चाहिए।
ताकि इस महिलाओं की स्थिति काफ़ी अच्छे तरीके से सुधर पाए। महिलाओं की स्थिति को सुधारने के लिए सबसे पहले तो स्कूली शिक्षा तक उनकी पहुंच बनानी होगी, सामाजिक जागरूकता लानी होगी जिससे लड़के लड़की में भेदभाव न हो सके। कम आय वाले जो भी परिवार की महिलाएं हैं उनके लिए गैर कृषिगत रोजगार के अवसर सृजित करने होंगे, जो कृषि से संबंधित न हो, यानी गैर कृषिगत रोजगार जो कृषि से रिलेटेड न हो। श्रम बल में बांग्लादेश की महिलाओं की उच्च भागीदारी वहाँ के कपड़ा केंद्रों की देन है। ये एक उदाहरण है। बांग्लादेश में वहाँ पर जो कपड़ा केंद्र है, जो कपड़ा बनाए जाते हैं, उसमें महिलाओं की काफ़ी योगदान है। तो श्रम बल वहाँ पे काफ़ी लगा हुआ है महिलाओं का भी। तो भारत में भी श्रम बल, भारत के पूरे श्रम बल में महिलाओं के भी हिस्सेदारी होनी चाहिए। अगला पॉइंट है, स्वास्थ्य सेवा को बेहतर और विस्तृत करना होगा ताकि महिलाओं की स्थिति काफ़ी अच्छी हो सके। और मैं बता दूं फ्रेंड्स कि पहले से काफ़ी ही ज़्यादा आपको प्रजनन दर कम हुई है, बच्चे का जन्म दर जो है कम हुआ है पहले से, तो ये काफ़ी अच्छा है। शिक्षा का ही कारण है, पहले बच्चे काफ़ी ज़्यादा हुआ करते थे, प्रजनन दर जो था काफ़ी ज़्यादा था, तो इसी कारण जनसंख्या बढ़ रही थी। तो यही था। आप क्या सोचते हैं इस बारे में कमेंट में ज़रूर लिखिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, धन्यवाद।